हेलो स्टुडेंट्स आज आपन करियर इन आईटी या विश्यवर्थी थोड़े सो बोलना रोत मिझे वाँ क्लास मदे बुसले लास्तो तो ते वाँ खूप मुलांचे माया कड़ एंक्वाइरी जेताथ काही मुला कांसिलिंग साथी येताथ अनि तान्ना IT मदे करियर करायचासता अनि तान्ना IT मजे कुटलाई फेल्ल मदे करियर करायचासता पन तान्ना फक्त माहीते आसत ते computer engineering software engineering ये उड़ाच गउच्थी बदल माहीते आसता माझे आता मी जा भागातून अलो है जा खेडा पाड़ातन मी दसा आलो है तरसा माया सार के आनन्त मुला खेडा पाड़ातन आसता तनना फक्त Computer Science मनला कि वा Computer Engineering मनला कि तनना फक्त Engineering हाँ एकमे परियाद स्तो तर तसन आई है तर आता अपनाला आईटी मदे जर्ज आएचे तर कोंते कोंते परिया आपने कड़ आहे तर परिया बदल आपन आता बोलना रहत तर चला तर मंग मित तुम्हाला एक्स्प्लेन करूं सांग तो सगला वाइट बोर्ड वरते आपन भोगुयात तर कंसेडर तुम्हा मुलगा 10th standard मदे आहे क्यों 10th ची एक्जाम तैन्ने आता जस्ट दिलेली है रिजल काई दिवसाल लागेल क्यों वां 12 ची एक्जाम तैने दिलेली आसे तर तो पात आपन डिसकस करूयात आने तुम्हाला आईटी मदे ज्ट करियर कराएचे तर मीधे करियर इन आ तर तुम्हा कड़ा कुटले कुटले परिया है तो परिया है कि तुम्हाला 11th 12th साइंस कराएचे बरवर साइंस 11,12 तुम्हाला साइंस कराएचे साइंस करों तुम्ही całी CET याई गाएचे बर एक्जाम ग Teach कों इंजीनीरिंग लीं अइनिमेशन याई ठीके ? आता इंथे अरब बगते मेला आपन तर आक्रावी बारा Plato जिला तुम्हाला साइंस मद दोन वर्ष टू येर्ज सा इते पिरेड टाइम पिरेड है बरबर त्यानंतर इंजिनियरिंग फोर येर्ज आनि त्यानंतर तुम्ही आईटी मदे तुम्हा जॉब चूज करा ठीक है हाएक स्ट्रेट फारवड पात जो तुमा सरवान्ना माईती है ब तुमातला एकादी मुलगाया मुलगिये फानेंशियल कंडिशन त्या उड़ी स्ट्रॉंग नाहिए बैक अप नाहिए तसा तर त्या विलेस या गोश्टिम बदल कि वह या सगला खर्चा बदल अपनल थोड़सा डिस्कस करना कर जाचे त्या पर नंतर करना राचो तर य जविन नंतर तुमाला डायरेक्ट डिप्लोमाला एडमेशन गेता है त्या डिप्लोमा आने डिप्लोमा हां तीन वर्षा जासतो त्री येर्स आने तीन वर्षा नंतर तुमाला डायरेक्ट एडमेशन मिलेल इंजिनेरिंग सेकेंड येरला इंजिनेरिंग, सेकंड येर ला, मंझे सेकंड येर डारेक्ट इंजिनेरिंग अडिमिशन मिल आला, येचा आर्थ तुम्हाला तीन वर्ष इंजिनेरिंग करायचे, तीन वर्ष इंजिनेरिंग करायचे, आने मक तुम्हाला आईटी मदे करियर करता येल, मंझे तीन वर्ष डिपलोमा कराइचे, आने तीन वर्ष पुड़े इंजनेरिंग कराइचे, पन तो क्या पॉन्दीशन का आसते, तुमाणा इते जरी सेटी तुमाणा डियावी लागली नाही, तरी डिपलोमा नंतर डारेक्ट सेकन्ड एर इंजनेरिंग ले अडमेशन गेता ना, कॉलेजेस सेट समय आशता है करन जे फर्स्ट इंजिनेरींग ची मुला स्था थ्टियस दे सेकंड डिलेला स्था लिमेटएड सीट सास्था तयम अच्पपलाइचें तीटिटग अबने डिपलोमाचा रिजल्ट बेस रसेल तारानी तुमाले इंजिनेरीं जेकंड एर्लादमेशन मिख तो अधर्वाइस तुम्हाला फोस्ट एर पासन पन सुरुवात कराई लागू शक्ते ठीके त्या केस मदे तो एक विचार डोकेट एवा कि तुम चाहिते साथ वर्ष तुम्हाला कंप्लीट लगतील फाइनल करियर आईटी मदे करने साथी तो एक ती एक गोस्ट महत्वा च िनांतर दहविन आंतर काय करदा है तर दहविन आंतर तुम्हाला कॉमर्स करता ही मैं मैं Commerce करता ही है क्या अक्रवी बारें क misma करता है आनि Commerce मने मातहमेतिक्स ह boost आप्ण मने सुच्ठ कर आद करना सी नोक्मेट ऐसे मातच मतमीते ससे मोलों सब्होला पाइजेज तर कॉमर्स इते तुम्हाला अकराई बार आवी मंजी तुम्हाला दोन वर्ष लागती त्यान अंतर मी सजेस्ट करें कॉमर्स जहला नंतर मुलाना BCA हा कोर्स करता है तो BCA आता BCA में देपन BBA CA मंजे हा BCA कोर्स है आनि दुसरा आज तो BCA सब्सक्राणा निव्यार बार आता वर्ष लागती तर कॉमर्स तर में चैया एक प्रत्य कोर्स बदल डिटेल में तो में विदिडियो करना कॉर्ष तो आपन कंप्लीट वर्वीव गेता है जैचे वरन तुम्हाला थोड़ी शीक आइड़ीया है यहीación आनि और चोई प्रत्य ला अंसर कराई चाप्रेतनमी दे करें नज तर BCA ही तीन वर्च अधा कोर्स है और BCA नंतर BCA नंतर तुम्हाला इंजिनेरिंग करता है ते आनी इंजिनेरिंग स्वरी बी स्वरी बीसे नंतर तुम्हाला MCA करता है तो MCA साथ तुम्हाला परत इते CET दाइवी लागेल CET दाइवी लागेल आनी CET नंतर MCA हा दोन वर्चाचा कोर्स तर आथा इते जर तुम्ही बगीदला तर कॉमर्स दोन वर्च बीसे तीन वर्च पाच वर्च इते जाले आनी MCA दोन वर्चाचा मजे टोटल साथ वर्च तुम्हाला इते लागतेल आनी इतुन तुम्हीं MCA मद उन डारेक्ट करियर करूशकता IT मद है ठीके तर नंतर कॉमर्स केला नंतर BCA करता हील आनी यहां पाता है तर नंतर साइंस नंतर अजुन एक गोश्ट तुम्हाला करता हील तीही जर तुम्हाला इंजिनेरिंग लाज आईचे नसेल तर तुम्हीं BCS करूशकता BCS BCS ह आपन तीन वर्षाचा कर से तीन वर्षाचा कर से आनी BCS नंतर तुम्हीं BCS करूशकता BCS 2 वर्षाचा कर से तुईयर्स आनी तुम्ही करियर आईटी मदे करूशकता क्लियर? 15 नंतर तुमी आर्ट्च गेतलत शुर्वति एला के कही कई लक्षात नयहाल आणिविए 16 नं張 आर्ट्च गेतलत ते परत् ही साँakah आर्ट्स मतेसं एपट तुमीला ados on mathematics subject गेता येटो ते गेतला नंटर तुम citizen परत्क करतह येल मन्जे आकारवी बारावी तुम्हाला कई कलारेटीन हुती तुम्ला नंतर वाट लेखी बार नंतर लेखी पारं और कंपीटर मदे करियर कराईचे तर त्या केसम में तुम्हां आकार निवरोल चक्ता तुम्हाला BCA पन करता हील क्योंवा इतुन हाँ BCA चा चा चो कोर्स है तो पन साइंस चा मुलाणना करता यहूँ शक्तो तनांतर हाज कोर्स आच्छे पन मुलों करूँ शक्ता साइंस मदे तुम्हाला तीनी ओप्शेंस है सीटी दें MicheER निरंग करियर ऐटी मादे eine BCS तनांतर liar några करियर क्यूवा साइज अघंप मीं पाट करतो BCS नंतर PAUL CCS दसकरताय हुद तस BCS नंतर । तुम्ह लौ, CT देऊँ । हाँ फक्त Aёहर बगाल मी नंतर BCS नंतर CT देऊ, तुम्ही MCA पन करू शकता 스報 agож BCS नंतरός मला EMCA पन करताया ल की सल दो मॉर्य करताय त November BCS नंतर मला MCA पन करताया बॉल दोनी options है MCA आनी MCS दोनी दोन वर्षाचे चाहेत, फक्त थोड़ासा कोर्स डिफ्रेंस हेतो, पन फाइनल एंड रिजल्ट काये, तर एंड रिजल्ट हाँ चाहे कि तुम्हाला करियर आईटी मदे करायला मिल्णार है, मंज मेन जे गोल है, करियर इन आईटी, तो तुम्हीं कुटलाही कारण हे कि थोड़ासा वर वर चा तुम्हाला हिशेब सम्जाऊं सांगतो, कि नक्की का है, आता जर बगितला आपन, मंज में 11th 12th Science, 11th 12th Science करायचा, त्या नंतर तुम्हाला CET दाईवी लागेल, आने त्या नंतर इंजिनेरिंग है, आता मी इथे तुम्हाला तुम्हाला कि इथे सांग्नात्र शांप दुम्हाला तुम्हाला कि आने तुम्हाला हिजिक्स केमईस्ट्री मैथzwischen की पगिक्स केमेस्ट्री उटक्व 13th aver युण अि आपाआइशर केमेद़्ित कभाये आ hell न bald तुम्हाला कि मा एलेनरीग न मौन'T dormit which थे तुम्हाला तुम्हाला तास पर येर किवा आपन आकरवी बारवी कंसिदर करू कॉलेच ची फीज 20,000 है आकरवी बारवी मिलू तनांतर CET चा प्रिपरेशन कराइचे तरस्तेचा साथी तुमी स्पेशल क्लासेस वगेरे जॉइन कराल तर त्या साथी ची मिनिमम फीज मी ते कंसिदर करूता है और 1,000,000 रूपीज तुमी इंज़िनेरिंग CET साथी ची फीज तुमी आज्यूम करा कमई जस्ताशु शक्ते है जरे दो थेतो आनि मग इंजिनेरिंग ज już तुम्हाला कराीचै त那 ऐ इंजिनेरिंग थे चार वर्षाचा था है इंजिनेरिंग ची फीज और पास एक ते 10 लाइक चा आतमधे फीज आहे वहरी होतात कॉलेज टू कॉलेज पन चार वर्शा ची चार लाक रुपई फीज तुमी ती आजिम करूं चाला कि फौर इयर्स हा चार वर्षा साथी फौर यर्सा इसाथी ही चार वर्षा साथी चीट साथी याख रहा हिवाराई प्लस सी इटी जे कहीं तुमीस, पेशल कोचिंग वगरे गेतल तर तही यह आनि ही कॉलेजची फीज तर हाजर कंप्लेट अपन टोटल दर काली यह पात करना रात जर तुम्हीं शिफ्ट होना रासाल तर परत रहन्या चे जह होना चे यह सगड़े एक्सपेंसेस तुम्हाला इचे मदे आड करावे लागती तर इते पाच लाक आनी हे वी साजार तर हाँ जो खर्च मीद सांगतो है हाँ अप्रोग्जीमेट है हाँ यह उड़ा च कर रहा है से तर आकड़वारा इक कॉमर्स साथी ठोड़ी शी फीज तुम्हाला साधर आपन तीच रेंज चरेंज साथ हो खूब आशी कमी फीज नसतेसाजाट अपन्दरह अजार ही वर्शा ची फीज कॉलेज ची अनएड़ेड ची फीज तुम्हाला पे कराई लागू श 70 कि ऐस्फिज इस ऐड़ाइं ऐधी वर्षासां चीलाइं चाड़ीश हावाच जातल फेस लिग्वाण समय है yep,वार्वेश और डर्वर रियन तु तीन वर्षासाथ फिस बारार पर् UP चोकते हैं दोन लाक दोन वर्षा साथी है तर टोटल जर या पातनी मंजे कुटला हाँ 11 12 साइन्स है पन साइन्स करून मी जर BCA करून में MCA करून जर ट्राक तसा यहलो तर त्या केस मदे मला हे MCA ची दोन लाक हे तीन साधे तीन आने तीन लाक पासस्थ हाजार मला खरच यह शकतो तीन लाक पासस्थ हाजार खरच यह केस मदे यह शकतो BCA अकरविबारावी साइन्स केले BCA केले MCA करून मंग IT मदे करियर केले सेम तसाच तुमी आर्ट्स करततासल तरी तुमी इकामर्स करत चाहल तरी तुमला BCA करतां मिल और साधर आन तोज खरचीं आरे मज कंपेलेटिवली यहां यां साधर आ पर नखीलीं मत हृटता त millor Armast आकरेवारावी सायंस मदे फिजिक्स केमेस्ट्री लागता तो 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 कॉमर्स मदे पन तुम्हाला मैच गेता है ता आनि जे मैच साइंस ला है तेच मैथेमेटिक्स कॉमर्स 11-12 ला है तर जा मुले मी माझे रिकमेंडेशन हे रहता कि कॉमर्स करून तुम्ही पाथ फॉलो केलार तर ते बेस्ट रही साइस वालाना दुसरा एक अडवन्टेश हा है कि अकरेबार इस साइस करून तुम्ही BCS करू शकता BCS ची पन अवरेज फीज ही चे साधरन तीन वर्षाला दीद लाग आनी MCS तुम्हाला करता है ता आनी MCS साधरन तुम्हाला MCS मुझे तुम्हाला साधरन पूरा एक लाख अवराओी ठर्टता हाजार ही căम्रेट्चा साधरन मुझे माज रिकमेंडेशन यह कि तुमीं M.C.A करे जाओ करनांगी M.C.A ला डेवलप्मेंट ओरियेंटेड जे सब्जेक्ट आसता मैं जे सॉफ्ट्वर डेवलप करना साटी जे सब्जेक्ट आये ते जास्तेज M.C.A as compared to M.C.A तमले हाँ जो ट्राक है मी जो सांगतो है तो ट्राक हाँ पर्फेट है टेन्थ कराएचे तुम्हाला टेन्थ नंतर 11-12 कॉमर्स दोन वर्ष कॉमर्स नंतर B.C.A करता है यहील B.C.A तीन वर्ष तुम्हाला कराएचे B.C.A नंतर तुम्हाला M.C.A ची C.E.T प्रिपेर कराएविला आगेल पन C.E.T साथी तुम्हाला इतो खूब सार वेगल प्रिपेरेशन कराएचे गरज नाई करन C.E.T. ही B.C.A मधे आपन जेकई शिकले ताच्स लेवल ला और ही C.E.T. आट्स वाला साथी पन आस्ते तीन C.E.T. बिकॉम B.C.A साथी पन आपन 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 फोकस करता है लिए थोड़ सा मला सवाटता जर मी साइंस करून, BCS करून, MCS करना है पेक्षा मी जर क्वामर्स के लासते तर मला जासते थे फाइदा जालासते करना फाइनांस भीपन तोड़ी गोश्ट आसते आईटी मदे जे पैशे तुम्हाला मेनार है ते कशिवापरा जे थोड़ा फार है, कॉमर्स मदे तुम्हीं शिकाल, बैलेंशिट गायासते ते शिकाल, तैरन मला फिजिस के मिश्ट चा वापर होत नहीं मुन्हीं मला है, अउनेसली है माजम मत है, तर ही मल्टिपल या कई मतुम्हाला इतों गोश्टी सांगितलेले है तो अप्शेंस बदल विचार करा, तर तुम्हीं कॉमर्स सायंस आर्ट्स काही ही गयोँ शकता, और अंतर करियर तुम्हाइटिम मदे स्विच करूँ शकता, थीक है, तर तुम्हीं आता हाँ वीडियो कंप्लीट बगीतला नंतर तुम्हाला जर कई डाउट आला, तर तुम्हीं तुम्हा चाट विंडो मदे तो डाउट एंटर करा, ते डाउट मी आंसर का राएजा प्रहत्न करें, आनि तुम्हीं नक्की कुटला पाथ चूज करन तुम्हा राथ हें कमेंट मदे सांगले विश्रू नका, थांक्यू